हेलो बच्चों, SCBC स्टूडेंट्स बहुत ही कंफ्यूज्ड है। स्टूडेंट्स, उनके पेरेंट्स, सब लोगों के बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं। इतने सारे सवाल कि मैं खुद भी आंसर करते हुए सोच रहा हूँ यार सच में इन बच्चों के साथ कुछ फेयर हो रहा है, अनफेयर हो रहा है, क्या हो रहा है, राइट। सीरियसली मुझे खुद को इस वाले इशू पे थोड़ा दुख हुआ और इसीलिए मैंने सोचा कि चलो इस पे एक वीडियो बनाते हैं, इस पे आवाज़ उठाते हैं और जो अथॉरिटीज़ है उनको बताने की कोशिश करते हैं कि कुछ तो आपको यहाँ पर करना पड़ेगा for justice to all SEBC students. तो चलिए इस पूरे वीडियो में मैं आज बात करने वाला हूँ कि क्या-क्या हुआ और क्या-क्या कर सकते हैं सीईटी सेल, हमें कैसे उनको रिक्वेस्ट करना है, ये सारा बताऊंगा मैं। एंड तक इस वीडियो को देखना। देखिए, आप सबको बताया कि यार SCBC के स्टूडेंट्स को पता ही नहीं था कि उन्हें वैलिडिटी लगेगा भी नहीं कि नहीं। काफी बच्चों ने मुझे भी मैसेज किए थे, अलग-अलग जीआर भी आ रहे थे, लेकिन 14 जुलाई जिस दिन ब्रोशर आता है, 14 जुलाई को जब सीईटी सेल का ब्रोशर आता है तो उस दिन उसमें मेंशन था कि SCBC वाले बच्चों को भी caste validity लगेगा, ये मेंशन था उसमें, ठीक है। और यहां पर 14 जुलाई के पहले बच्चों को कुछ आइडिया ही नहीं था। यहां पर अब बच्चे, पेरेंट्स सब भागने दौड़ने लग गए, अरे अब मेरा डॉक्यूमेंट ये मिसिंग है, वो करना है, ऐसा करना है, वैलिडिटी कैसे लेके आए, है ना, सब जो है ऑफिस में पहुंचने लगे। तो अब है ना, अब ये जो है ठीक है वैलिडिटी लगेगा, ये तो अभी आया, तो आप बोलोगे यार सर तो इन्होंने ये सब दोनों बना के रखे होंगे ना, इन दोनों के ऊपर से वैलिडिटी तो बड़े आराम से निकल जाना चाहिए था। अगर सर्टिफिकेट और एनसीएल बना हुआ है पहले से तो वैलिडिटी का क्या रिसीट से भी चल सकता है, है ना, यही आपका रहेगा यहाँ पे जो अप्रोच है वो। लेकिन मजेदार बात यह है कि इन दोनों के बारे में भी क्लैरिटी बहुत टाइम तक थी ही नहीं। अनाउंसमेंट हुआ, अ, SCBC का, उसके बाद में कौन से डॉक्यूमेंट्स कैसे रहेंगे, इस पे भी तीन अलग-अलग जीआर आए। आप सबको पता होगा, एक जीआर पहले आया जहां पे आपको एनसीएल और कास्ट सर्टिफिकेट एक ही पेज पर मिल रहा है, राइट। जो फॉर्मेट था वो ऐसा था कि ऊपर में कास्ट सर्टिफिकेट था और नीचे एनसीएल था। लोगों ने बनाया ये वाला, मिल गया उनको, फटाफट बन गया, ठीक है। बट थोड़े दिनों बाद ट्वेंटी को, 28 जून को एक और नोटिस आता है कि यार ये जो दो सर्टिफिकेट्स ये अलग-अलग पेज पर ही होने चाहिए। यहां कंफ्यूजन शुरू होता है, राइट। यहां पे बोला गया था कास्ट सर्टिफिकेट और एनसीएल दोनों डिफरेंट पेज पर ही होने चाहिए, जो एक पेज पर है वो फिर से निकाले, ऐसा समझ में यहां पे आ रहा था। इस जीआर में ऐसा बोला गया था, राइट। इस जीआर में ऐसा मेंशन किया गया था कि the, the document should be on different pages, right.
अब जैसे डिफरेंट पेजेस बोला तो अब अगेन लोग कंफ्यूज हो गए। हाँ, सभी बच्चे सभी पेरेंट्स भागने लगे, अरे अलग अलग डॉक्यूमेंट्स अलग अलग पेज पे चाहिए भाई, वो निकालने वगैरह पहुंचे। अगेन कंफ्यूजन क्रिएट हुआ। अथॉरिटीज जो दे रही है वो भी कि भाई हमें अलग अलग पेज पर ही चाहिए, यही समझ कर बैठे। फिर फिफ्थ को, हाँ, because confusion बहुत हो रहा था, फिफ्थ ऑफ जुलाई को एक और थर्ड जीआर आता है। वो कहता है दोनों डॉक्यूमेंट्स चलेंगे, अगर आपका सर्टिफिकेट और एनसीएल एक पेज पर है या अलग अलग पेज पर है, दोनों अलाउड होंगे। ये फिफ्थ जुलाई का जीआर था। चलिए यहाँ पे थोड़ा रिलीफ मिला लोगों को कि चलो भाई हमारे पास जो दोनों डॉक्यूमेंट्स एक पेज पर हो या अलग अलग पेज पर हो, दोनों वैलिड है। इस बात को देखकर खुशी भी हुई। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं होती। सर ऐसा था तो हो गया ना खत्म? नहीं, बात यहाँ खत्म नहीं होती। बात और इशू यहाँ और शुरू होता है, क्योंकि जब अब ब्रोशर में मेंशन था कि तीनों चीजें चाहिए तो लोग पहुंच गए ये डॉक्यूमेंट्स को लेकर, है ना। ये बहुत सारे लोग जो था एक पेज पर लेके पहुंचे, बहुत सारे लोग अलग अलग पेज पर लेके पहुंचे, राइट। तो अब वो वैलिडिटी के लिए पहुंच गया क्योंकि ये नया डॉक्यूमेंट था जो लगने वाला था। कास्ट वैलिडिटी एक नया डॉक्यूमेंट जो लगने वाला है, हाँ, उसके लिए लोग पहुंच गए। अब क्या हो रहा है, अब थोड़े से इश्यूज, जो भी ऑफिसेस है, जन कल्याण ऑफिसेज, जो भी ऑफिसेज है, वहां लोग पहुंचे कास्ट वैलिडिटी के लिए। अब बहुत सारे ऑफिशियल्स ये मानने को रेडी नहीं है कि एक पेज पे डॉक्यूमेंट चलता है। बहुत सारे कह रहे हैं कि नहीं हमको अलग अलग पेज पे चाहिए, आप अलग जाओ। वो एक पेज का जो डॉक्यूमेंट है उसमें सिर्फ एनसीएल कंसिडर करेंगे, हम कास्ट सर्टिफिकेट कंसिडर नहीं करेंगे। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स पांच जुलाई का जो जीआर है वो देख ही नहीं रहे, या तो उन्हें पता ही नहीं है, अनअवेयर है, या पता नहीं क्या डिसीजंस कैसे आए हैं, क्या आए हैं। तो पहला इशू यहाँ चालू होता है कि यार जिन्होंने दोनों डॉक्यूमेंट्स एक पेज पर लिए, कास्ट सर्टिफिकेट और और एनसीएल, वो जीआर में वैलिड बोला गया है फिफ्थ जुलाई के, फिर भी ऑफिशियल्स कह रहे हैं कि नहीं इसके थ्रू आप वैलिडिटी नहीं निकाल सकते। यहाँ पंगे स्टार्ट हो गए, यहाँ डिफिकल्टी स्टार्ट हो गई, SCBC कैंडिडेट्स की परेशानी यहाँ शुरू होती है। सर दस परसेंट रिजर्वेशन लेने आए थे हम, हमें कुछ अच्छा मिलने वाला था, पर इतनी मेहनत करके यार ये वर्थ है क्या, ऐसे क्वेश्चंस आने लगे बच्चों के मन में। ठीक है, पहली बात ये होगी। दूसरी बात कह रहे हैं कि यार वैलिडिटी मिलने के लिए बहुत टाइम लगेगा। हाँ, ऑफिशियल्स भी कह रहे हैं वैलिडिटी के लिए डॉक्यूमेंट्स भी बहुत सारे लगते हैं। हाँ, डॉक्यूमेंट्स ठीक है हम इकट्ठा भी कर ले, लेकिन टाइम जो है हमें तो कैप राउंड थ्री तक ही देना है सारा। अगर अभी रिसीट मिल भी जाती है तो क्या वो डॉक्यूमेंट हमें कैप राउंड थ्री तक मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसकी कोई गारंटी ही नहीं है। ऐसे वक्त में बच्चा क्या करे, क्योंकि आपको पता है सीईटी सेल की पूरी पूरी गाइडलाइन है कि डॉक्यूमेंट्स जो भी मेंशन किए हैं अभी आप रिसीट से काम चला सकते हो, लेकिन कैप राउंड थ्री तक आपको उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए ताकि एडमिशन के वक्त आप वो दे सको। सर अगर नहीं हुआ तो फिर क्या, उस केस में आपकी एडमिशन उस कैटेगरी के थ्रू नहीं हो सकती, आप एज अ ओपन कैंडिडेट जा सकते हो आगे, आप थर्ड राउंड में एज अ ओपन कैंडिडेट खेल सकते हो, या आप इंस्टीट्यूट लेवल पे एज अ ओपन कैंडिडेट जा सकते हो। बट प्रॉब्लम ये है कि राउंड वन राउंड टू में बहुत सारे बच्चों को बहुत सारी सीट्स मिल चुकी होगी, फिर हमारे लिए कुछ ज़्यादा बचेगा या नहीं बचेगा हमें नहीं पता।
राइट। तो हम तो डिसएडवांटेज में हो गए ना यहाँ पे, हमारे लिए तकलीफ हो गई यहाँ पर, राइट। तो हमें बहुत सारे बच्चों ने कहा होगा या बहुत सारे सोच भी होंगे, सर हमने अप्लाई कर दिया, वैलिडिटी का रिसीट मिल गई, हम आगे बढ़ रहे हैं, अभी तो बढ़ जाओगे लेकिन अगले एक महीने में कैप राउंड थ्री एक महीने बाद आ जाएगा, तो कैप राउंड थ्री एक महीने तक आएगा तो क्या गारंटी है कि एक महीने में हमें वैलिडिटी सर्टिफिकेट मिल जाएगा? बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत बड़ा क्वेश्चन, राइट। नहीं मिलेगा तो फिर तो दिक्कत होगी ना सर। और उसके अलावा उसके अलावा एक और चीज जो मुझे कुछ बच्चों ने कही कि हमारे यहाँ के ऑफिसर्स स्ट्राइक पर है, जो भी रीजंस होंगे स्ट्राइक पर होने के कारण डॉक्यूमेंट्स नहीं बन पा रहे हैं। यार ये तो एडमिशन के लिए बच्चा है, उसकी जिंदगी है, उसका कॉलेज, उसके पूरा फ्यूचर इस पर डिपेंडेंट है, ये भी तो भाई नोटिस में लेना पड़ेगा ना सीईटी सेल को। और फोर्थ, हाँ येस डॉक्यूमेंट्स बहुत सारे लगते हैं। फोर्थ बात ये है, ईडब्ल्यूएस के लिए भी अप्लाई नहीं कर सकते। आप मराठा हो इसलिए आपको ईडब्ल्यूएस नहीं मिलेगा, स्ट्रेट अभी आंसर दिया जाता है। आप मराठा हो आपको SCBC के लिए ही अप्लाई करना पड़ेगा, जो ईडब्ल्यूएस पहले मिलता था वो अब नहीं मिलेगा। यार हर तरफ से तकलीफ ही तकलीफ हो गई। तो बच्चों यस, ये कंप्लीटली अनफेयर हो रहा है SCBC के लिए। आपने ठीक है कैटेगरी को जो SCBC है उसको दस परसेंट कोटा दिया, ये ठीक है सारी चीज़ें मान्य की, लेकिन उसको जिस तरह अप्लाई कर रहे हैं ना, ये थोड़ा सा बहुत ही इनजस्टिस है इनके लिए। तो मुझे लगता है यहाँ बहुत ज़रूरी है ऑफिशियल्स को कोई अच्छी स्टेप लेने। और क्या क्या हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं, क्या क्या ऑफिशियल्स कर सकते हैं यहाँ पे, वो भी मैं यहाँ बताऊंगा कि मेरा सजेशन क्या है, मेरा रिक्वेस्ट क्या है, है ना, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स से या सीईटी सेल से। एक एक हो सकता है कि यार इस बार, क्योंकि पहली बार है, कास्ट सर्टिफिकेट और एनसीएल के बेसिस पर ही एडमिशन लेने देते हैं, मतलब वैलिडिटी नहीं लगेगी। मुझे पता है कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट हम जब निकालते हैं तो उसकी वैलिडिटी होनी ही चाहिए, वैलिडिटी के बिना उस सर्टिफिकेट का कोई मतलब ही नहीं है, बट इसको एक स्पेशल केस माना जा सकता है। अगर सीईटी सेल कंसिडर करे तो ये एक रिक्वेस्ट हो सकती है जिसके थ्रू एडमिशन आगे बढ़ सकती है। सेकेंड ये हो सकता है कि ठीक है ऐसा नहीं कर सकते हम, तो या तो आप दूसरा चीज कह सकते हो कि जो भी समाज कल्याण ऑफिसेज है उनको बोला जाए कि इस इस टाइम फ्रेम तक आपको सभी को सभी को वैलिडिटी प्रोवाइड करनी है, सभी को वैलिडिटी प्रोवाइड करनी है, जो भी हमारा कैप राउंड थ्री का डेट्स होगा वहां तक। तो क्या आप ये डायरेक्शंस दे सकते हो? आप कहोगे कि नहीं सीईटी सेल के अंडर थोड़ी ना आता है ये सारा, तो क्या गवर्नमेंट ये आपस में फंक्शन कर सकती है? ये क्वेश्चन है। या थर्ड, ये बहुत अच्छा सुझाव हो सकता है हमारी तरफ से। हमारे वक्त पहले ऐसा होता था कि कोई डॉक्यूमेंट अगर मिसिंग हो तो कॉलेज स्टार्ट होने के तीन महीने तक आप दे सकते हो, मतलब आप कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो और उसके बाद दो तीन महीने का टाइम आपको मिलता है to give the original document. तो क्या हम वैलिडिटी के लिए ऐसा कर सकते हैं कि कॉलेज में एडमिशन ले ले बच्चा एनसीएल और कास्ट सर्टिफिकेट के बेसिस पर, और SCBC वालों को स्पेशली, बस सिर्फ और सिर्फ SCBC वालों को, बाकी किसी को नहीं, स्पेशल केस है क्योंकि पहली बार हो रहा है ये, तो क्या ये बच्चा तीन चार महीने का टाइम फ्रेम लेके जा सकता है कि कॉलेज जब स्टार्ट होगा उसके तीन महीने में इसे डॉक्यूमेंट देना है, अगर तब भी वो नहीं दे पाता है तो उसकी एडमिशन कैंसिल, या उसको है ना कुछ और तरीके से एडमिशन लेना, क्या ऐसा कर सकते हैं? क्योंकि पहले ऐसा होता था, राइट। और फोर्थ, क्या आप सीईटी सेल या फिर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स क्या ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर सकते हैं SCBC को? हाँ, क्योंकि SCBC कैंडिडेट अगर खुद का सर्टिफिकेट नहीं निकाल पा रहा है तो एटलीस्ट उसको ईडब्ल्यूएस से तो फायदा मिले, राइट। रिजर्वेशंस कैटेगरी के या फिर मार्क्स, जो परसेंटाइल्स का डिफरेंस है, ये सब होता है ना, फायदा यहाँ पड़ता है, राइट। तो मुझे लगता है ये कुछ तीन चार चीजें हैं जहाँ ये करा जा सकता है। और यहाँ पे एक और अनफेयर चीज ये हो जाती है कि जिन बच्चों के पास SCBC certificate होगा और जिनके पास नहीं होगा, उनमें कितना डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। जिन्होंने बना लिया किसी तरह, जिनका बन गया, वो दस परसेंट में कम परसेंटाइल पे भी अच्छा कॉलेज ला लेंगे। तो क्या ये सच में फेयर होगा? सभी SCBC के साथ फेयर होगा ये, या बाकियों के साथ भी फेयर होगा क्या ये? तो ये क्वेश्चंस मेरे मन में है एंड I am sure आप सबके मन में भी होगा। इसीलिए हम लोगों को है ना सीईटी सेल से रिक्वेस्ट करनी होगी एक ईमेल के थ्रू, एक ईमेल लिखना होगा हाँ सीईटी सेल को। वो क्या ईमेल है वो मैं बताऊंगा आपको, है ना, क्या लिखना है, क्या क्या करना है, हम कोशिश करेंगे सीईटी सेल को बताने की, ठीक है। यस, तो what what students can do, क्या क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहला तो यार स्ट्रेट रास्ता लो कि फटाफट फटाफट सर्टिफिकेट एनसीएल निकालो, कास्ट सर्टिफिकेट और एनसीएल, और वैलिडिटी के लिए अप्लाई करो और रिसीट के साथ आगे बढ़ो। ये आप बीस तक कर सकते हो, मतलब अभी आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया, आप रुके हो इन डॉक्यूमेंट्स के लिए, ठीक है, लेकिन बीस इक्कीस को तो आपको करना ही पड़ेगा ना, क्योंकि twenty fourth is the last date. तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक आप रुको, ओके, आप देखो कि आपके डॉक्यूमेंट्स बन रहे हैं क्या, जैसे नॉर्मल वे में हम कर रहे थे, राइट, और वो बन रहे हैं क्या आपके डॉक्यूमेंट्स, मतलब एनसीएल और कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास वैलिडिटी के लिए आप अप्लाई कर पा रहे हो क्या, और अप्लाई कर रहे हो तो रिसीट के थ्रू आगे बढ़ो, राइट। ये एक पहला स्टेप हो सकता है। Second step, latest request CET cell कि यार इसमें आपको कुछ करना चाहिए, है ना। एक ईमेल भेजते हैं सीईटी सेल को कि सीईटी सेल को बताते हैं कि बीइंग अ SCBC कैंडिडेट मेरे साथ क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं और प्लीज आप कुछ तो स्टेप लीजिए, राइट। ये सेकंड चीज हो सकती है। चलिए वो ईमेल क्या होगा वो देखते हैं, है ना। मैंने एक ड्राफ्ट बनाया है, ये ईमेल एज इट इज आप भेज सकते हो सीईटी सेल को, हाँ, जैसे हमने लास्ट टाइम भी भेजा था, शायद कुछ यहाँ पर ऑफिशियल्स को पता चले और वो कुछ करे हमारे लिए। तो मैंने ये पूरा ईमेल लिखा है यहाँ पे, आपको C T cell at the rate Mahacet dot O R G को भेजना है। इसका हेडिंग जो है, टाइटल जो है S C B T, S C B C documents related issue, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखा है respected commissioner sir, I am writing to bring it to your notice that being a SCBC candidate वगैरह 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 सारी चीजें लिखी है जो जो मैंने डिस्कस किया कि जीआर तीन क्या क्या कह रहे हैं, इस कारण कंफ्यूजन कितना हुआ, ऑफिशियल्स क्या क्या हो रहा है, फिर उसके बाद में हम क्या क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं, और फिर आगे kindly take steps as soon as possible and provide justice to all SEBC students, waiting for your positive response, right. तो ये पूरा ईमेल आप एज इट इज भेज सकते हैं। साथ में मैंने दो जीआर भी अटैच किए हैं यहाँ पे, हाँ, एक ट्वेंटी एट वाला जीआर और एक फिफ्थ जुलाई वाला जीआर। तो दोनों जीआर भी उनके नोटिस में लाने के लिए मैंने भेजे हैं, बट मैंने सेंड नहीं किया क्योंकि मैं एक SCBC कैंडिडेट नहीं हूँ, बट मैं चाहता हूँ आप लोग हाँ ये मेल एज इट इज भेज सकते हो, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट भी मैं आप सबके साथ ग्रुप में भेज दूंगा, जो हमारे टेलीग्राम ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, या मैं इसको एज इट इज कॉपी करके भी भेज दूंगा ताकि आप आगे शेयर कर सके। आप सीएम ऑफिस में भी इसको भेज सकते हैं, बिकॉज ये ज़रूरी है एक आवाज़ रेज करना, ज़रूरी है नोटिस बताना ऑफिशियल्स को कि कुछ हमारे साथ जो हो रहा है वो सही नहीं हो रहा है, and we request you to take some actions in this. ठीक है, तो ये ईमेल आप कर पाएंगे बच्चों, और कर दीजिए, यही हमारे लिए बेस्ट चांस होने वाला है। ओके, और उसके अलावा अब कुछ लोग ये कहेंगे, ये वाला क्वेश्चन एक है सबका कि सर वैलिडिटी नहीं मिली, चलो रिसीट के थ्रू वैलिडिटी को मैंने अप्लाई कर दिया लेकिन वैलिडिटी नहीं मिली राउंड थ्री तक, तो क्या होगा, क्या मेरी एडमिशन कैंसिल होगी? बच्चों आपको उस कैटेगरी से अप्लाई करने नहीं मिलेगा। आप राउंड टू के एंड तक देखो कि आपको वैलिडिटी मिलने वाला भी है या नहीं, तो राउंड टू में ही आप समझदारी है कि हम एप्लीकेशन फॉर्म को चेंज कर पाएंगे। यस, वहां अलाउ किया जाएगा सीईटी सेल के थ्रू कि आप अपने एप्लीकेशन को चेंज कर पाओगे। कोई भी कैटेगरी का स्टूडेंट ओपन में आ पाएगा, ओपन से कैटेगरी में नहीं आ सकता, लेकिन कोई भी कैटेगरी का स्टूडेंट, चाहे SCBC हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, चाहे और कुछ हो, जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स है वो अगर नहीं है वो प्रोवाइड करने के लिए, वो, वो कैटेगरी के बारे में बताने के लिए, तो आप सेकंड राउंड के बाद थर्ड राउंड में एज अ ओपन कैंडिडेट जा पाओगे। तो कैंसिल नहीं होगी, लेकिन आपको मौका एज अ ओपन कैंडिडेट मिलेगा। तो यस, तो ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है बहुत सारे लोगों के मन में, और ये थर्ड राउंड के वक्त आप कर सकेंगे। ठीक है, तो चलिए आई एम श्योर आप सब लोग एक ईमेल लिखेंगे सीईटी सेल को और बताएंगे और अपने जस्टिस के लिए आवाज़ उठाएंगे। तो आई एम श्योर कि भाई ये लोग भी अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स करेंगे। लास्ट टाइम इन्होंने रिस्पॉन्ड किया था जब हमने मार्क्स के बारे में या कुछ गलत क्वेश्चंस थे, इनकरेक्ट थे, और उसके लिए भी आवाज़ उठाई थी, राइट। तो आई एम श्योर इस बार भी अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। Hope for the best, all the best बच्चों, थैंक यू एंड बाय।